हेलो एवरीवन, आज का लेक्चर जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो होगा हमारा और मेरा फेवरेट है ये topic, conscience as a source of ethical guidance, नैतिक मार्गदर्शन के रूप में अन्तरात्मा। इस चीज़ को हम प्रोसीड करेंगे, बहुत प्यार से समझेंगे, इसके फंडामेंटल्स को क्लियर करेंगे, जितने भी डाउट हैं इससे एसोसिएटेड कि आखिर ये है क्या चीज़, इसके बारे में जो सब कोई बात करता है, हर चीज़ को हम देखेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह थोड़ी सी छोटी सी अनाउंसमेंट कि आपको इस वीडियो के नीचे एक लिंक दिख रही होगी और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी डोनेशन की, तो आप डोनेट करिएगा प्लीज़ हमको सस्टेन करने के लिए। जिस भी लेवल का डोनेट, एक रुपीज़ से आपकी मर्जी जिस लेवल तक आप जाना चाहते हैं डोनेट करिए, हमको सस्टेन करने के लिए बहुत सही रहता है ये सब चीज़ें। उसके अलावा हमने Administration And Management जो पेपर टू के लिए थर्टी मार्क्स के लिए है वो हमने कंप्लीट करा दिया है। सोशोलॉजी हमारा कंप्लीट हो चुका है और भी एसोसिएटेड प्रीलिम से एसोसिएटेड कुछ टॉपिक्स हैं वो हमने कंप्लीट करा रखे हैं और हमारे ethics की सीरीज़ कंटिन्यू चल ही रही है। इसके अलावा आपको जो भी डाउट आते हैं आप हमसे कमेंट सेक्शन के थ्रू, टेलीग्राम के वाया किसी भी लेवल से आप हमसे डाउट पूछ सकते हैं। और हमारे लेक्चर्स अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप उसे पसंद लाइक करें, ताकि लाइक से पता चलता है कि हम जो डिलीवरी कर रहे हैं लेक्चर्स की वो सही है। अब बढ़ते हैं आगे, CONSCIENCE से पिछले सालों में किस टाइप से क्वेश्चंस आए ये देखते हैं। सबसे पहले तो पूछ लेगा कि नैतिक मार्गदर्शन के मार्गदर्शन किसे कहते हैं, what is ethical guidance, है ना। ये सबसे प्यारा क्वेश्चन आया दो हज़ार उन्नीस का, ये अभी लेटेस्ट जो हमारा मार्च में पेपर हुए हैं उसमें आया है। बड़ा यूनिक सा क्वेश्चन है, इस पर कोई ध्यान नहीं देता आ, क्योंकि इसमें थोड़ी सी क्रिएटिविटी एंगल चाहिए रहता है आपको कि ethical guidance है क्या, नैतिक मार्गदर्शन क्या है, ऐसा क्या है इस पे जो तो हम फंडामेंटल्स जब क्लियर कर चुके होंगे तो ये क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत आसान हो जाएगा। उसके बाद एक क्वेश्चन आया हमारा कि what do you understand by conscience as a source of ethical guidance. कुल मिला के जो चीज़ सिलेबस में दी है वही उठा के सीधे अपने आप में क्वेश्चन है वो, तो वो पूछ लिया कि नैतिक मार्गदर्शन के रूप में अन्तरात्मा से आप क्या समझते हैं। ये थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस थे जो कि अब टू मार्क्स में हो गए। और उसके बाद सिक्स मार्कर क्वेश्चन रहा है पिछली बार का कि explain conscience as a ethical guidance, नैतिक मार्गदर्शन के रूप में अन्तरात्मा को समझाइए। इतनी इतना ही इन्होंने पूछा है। तो लेकिन इस शब्द को जानना, अन्तरात्मा ऐसी क्या चीज़ है, ये विकसित होती क्या पैदाइश हमको मिलती है, ऐसा क्यों होता है कि जो गलत बात करते हैं उनकी अन्तरात्मा मर चुकी होती है, जैसे अभी कोविड की सिचुएशन चल रही है, मतलब बहुत डायमेंशंस के साथ देखेंगे हम इस चीज़ को कि आखिर ये है क्या, क्रक्स इसका जानना बहुत ज़रूरी है। कि सबसे पहला सवाल खड़ा होता है कि यार कोई कोविड की सिचुएशन में कैसे कालाबाजारी कर सकता है मेडिकल का? अपन लोग घर में डिस्कस करते हैं, यार इनकी आत्मा मर गई है क्या? तो ये अन्तरात्मा ऐसी क्या चीज़ है कि जो हमारी बड़ी अच्छी बात कह रही है कि यार ये गलत काम क्यों कर रहे हैं, और उनकी ग-, और गलत काम करने वालों के बारे में हम बोल रहे हैं कि यार इन लोगों की अन्तरात्मा को ऐसा क्या हो चुका है। मतलब हम क्या सोच रहे हैं कि हम जो मतलब जनरल पब्लिक, मतलब जो हम सामान्य जीवन जीते हैं और जो गलत कृत्य करने वाले लोग हैं, तो इस तरीके से समझिए इसको कि मान के चलिए ये एक तबका है ए नाम का, जो कि सामान्य सोसाइटी के जैसा आता है, हम और आप जैसे लोग, साधारण से लोग, और बी नाम का तबका है जो गलत काम करते हैं, डिमॉन्स हैं ये, सींग निकले हुए इनके, इंसान नहीं है, जानवर है, ठीक है। तो ये सोचता है कि यार इस सिचुएशन में, कोविड की सिचुएशन में कोई कालाबाजारी कैसे कर सकता है, लेकिन ये कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हमारी CONSCIENCE, हमारी अन्तरात्मा और इनकी अन्तरात्मा अलग-अलग है, बराबर तो है नहीं, वो अलग तरीके से सोच रहा है, हम अलग तरीके से सोच रहे हैं। तो ऐसा क्या हो जा रहा है कि हम सही सोच पा रहे हैं, हमको ऐसा लग रहा है कि यार ये गलत काम है, लेकिन उस सामने वाले जो गलत कार्य कर रहा है वो आदमी, उसके कृत्य, उसकी आत्मा इस तरीके से मर क्यों गई है, क्यों गलत काम कर रहा है? क्योंकि इतना तो समझ में आता है कि मेडिकल के टाइम पे मेडिकल की कालाबाजारी कोई कर रहा है वो तो लिटरेट आदमी होगा, शिक्षित हो गई, क्योंकि अनपढ़ इंसान तो गोलियों की कालाबाजारी नहीं कर सकता। हाँ, उस काम में इंडल्ज हो सकता है कि जैसे मान के चलिए एक हॉस्पिटल है, उसका डॉक्टर है, वो कालाबाजारी कर रहा है और उसके स्टाफ के मेंबर्स, फिर उसके बाद हेल्पर्स होते हैं हॉस्पिटल के अंदर, वो बहुत हेल्प कर रहे हैं अंदर की चीज़ बाहर ले जाने में। ये हॉस्पिटल का स्टाफ हो गया, लेकिन ये चीज़ को बाहर ले जाने में भी तो मेंबर्स की ज़रूरत पड़ रही है। ये भले ही हो सकते हैं पढ़े लिखे एजुकेटेड नहीं हो सके होंगे, अनएजुकेटेड होंगे, फिर उसके बाद तो अलग बाहर चेंज चल ही रही है, चीज़ें बाहर जा ही रही हैं। लेकिन यहाँ पे भी तो एजुकेशन पे क्वेश्चन मार्क लग चुका है, शिक्षा पे क्वेश्चन मार्क लग चुका है। तो शिक्षित अशिक्षित वाली बात तो हट चुकी है यहाँ पे। CONSCIENCE का क्या खेल है, क्या सामाजिक तौर पे विकसित होती है, क्या गरीबी का कारण है अन्तरात्मा अलग हो जाती है, है ना। तो अब देखते हैं कि क्या इवोल्यूशन इसका होता है। अगर ये जान लेंगे तो हम क्वेश्चंस को अच्छे से डील कर लेंगे। लेकिन उससे पहले एक शब्द होता है CONSCIENCE या फिर कॉन्शियस, एक शब्द होता है और एक CONSCIENCE होता है। CONSCIENCE तो अन्तरात्मा हो गया और CONSCIENCE होता है सचेत या फिर चेतना कहा जाता है, कॉन्शियसनेस की बात करते हैं। इन दोनों में अंतर पहले देख लेते हैं। इन शब्दों का अंतर पता चलने से हमको आगे बढ़ने में और मजा आएगा। तो हम चीज़ों को बहुत तोड़ते जाएंगे, बहुत तोड़ते जाएंगे। जीना है हमको ethics को, इस तरीके से हम पढ़ना चाहते हैं इसको, ठीक है। तो एक चीज होती है कॉन्शियस, सचेत कहते हैं, और इसको ज़्यादातर प्रचलित वर्ड है चेतना।
और ये CONSCIENCE हो गई। तो इन दोनों पे अंतर देख लेते हैं। सबसे पहली बात, कॉन्शियस का मतलब होता है व्हाट वी आर, हम क्या हैं, क्या हैं। उपनिषद कह लो, राम रामायण कह लो, अच्छी अच्छी बातें कह लो, बड़े बड़े ज्ञानियों को कह लो, सब क्या कहते हैं, हु यू आर, आप क्या हैं, आप कौन हैं, अपने आप को जानने की बात होती है। वो हो गया हमारा कॉन्शियस। और CONSCIENCE हो गई अन्तरात्मा, मतलब वो कहती है कि आपको क्या करना है, is telling you what to do, आपको क्या करना है। अब समझते हैं इसको। यहाँ पे एक मैंने डायग्राम बनाया हूँगा, इस पे फोकस करते हुए मैं बातों को समझाऊंगा। CONSCIENCE refers to morality choosing the correct actions, मतलब अन्तरात्मा हमारे नैतिक कृत्यों से रिलेटेड है, जो कि हमें ये बताती है कि हमें क्या सही कार्य करना चाहिए। और CONSCIENCE का मतलब होता है means to do aware of what what's going on, मतलब हम सचेत रहते हैं ना, हम सचेत हैं, हमको पता है कि जैसे मतलब मैं आज आपसे साथ डिलीवर कर रहा हूं तो मैं सचेत हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, मुझे पता है कि मैं किस कृत्य के साथ हूं, मैं क्या कर रहा हूं, और क्या जो मैं कर रहा हूं वो क्या सही है या गलत है, वो मेरी अन्तरात्मा मुझे निर्धारित कर रही है। तो अपने कृत्यों, अपने काम करने को, अपने कहते हैं ना कि आप बिल्कुल सचेत रहिए। आध्यात्म सिखाता क्या है, अपने आप को बिल्कुल सचेत होने के लिए। आप कोई भी काम कर रहे हो बिल्कुल दिल खोल के करिए, आप जी के करिए उसको। मन, मन आपका इधर हल्ला कर रहा है, चेटर, चैटर कर रहा है, हल्ला आवाज शोरगुल चल रहा है पीछे आपके दिमाग में, हेड में, और आप कोई काम करोगे तो आपका मन लगेगा नहीं ना। जैसे कि आप मान के चलिए आप दुकान में गए, मॉल में, जैसे ये Marley conscience would let her shoplift, इसका मतलब ये हो गया कि would not let her shoplift, मतलब इसका मतलब होता है कि आप जैसे मॉल पे गए, मॉल में हर चीज़ें आपको मतलब, अ, सुपर मार्केट गए, सुपर मार्केट में हर चीज़ें आपकी बात बिखरी हुई रहती हैं, आप कोई भी चीज़ उठा सकते हो अपने थैले पे, तो आप एक छोटी चीज़ को भी चोरी कर सकते हो अगर कैमरा आपको पैन नहीं कर रहा है तो। लेकिन आपकी अन्तरात्मा बोल रही थी नहीं यार ये गलत चीज़ है, ये चीज़ नहीं करना चाहिए। कई बार आप रोड से जा रहे होते हो, अम, कोई आपसे लिफ्ट मांगता है, आप उस टाइम पे तो इग्नोर कर देते हो, बट थोड़ा आगे जाने के बाद आपकी अन्तरात्मा बोलती है आपको यार मुझे, मेरे को उसकी मदद करना था, और कई बार आप टर्न वापस लेके वापस भी आ जाते हो। कई ऐसे इंसिडेंट होते हैं कि आप कुछ चीज़ कर तो लेते हो लेकिन आपकी अंदर से एक आवाज़ आने लगती है नहीं नहीं नहीं, something going wrong, something going wrong, कुछ गलत चल रहा है। वहीं कॉन्शियस मतलब चेतना हमारी क्या बोल रही है, After ten days the coma patient regain consciousness. मतलब आपके दिमाग में यहाँ पे कुछ पड़ा, आप हो गए अचेत हो गए, मतलब सचेत नहीं हो आप, आपकी चेतना चले गई है, मतलब आप जिंदा हो लेकिन आपको पता नहीं कि मैं कौन हूं, मैं कहाँ गया, आपकी, आप अपने आप को भूल गए, लेकिन आप कोमा से जब वापस आ गए तो ये कॉन्शियसनेस हो गई। तो ये शब्द मैं इसलिए बताना चाह रहा था कि आप क्लियर हो सकें। तो अब आपका कंफ्यूजन मैं बहुत आसान तरीके से मैं तोड़ देता हूं। जब कभी भी आपसे चेतना के बारे में पूछा जाए तो ये बताती है आप कौन हैं, इस, इस चीज को उजागर करती है। और CONSCIENCE मतलब अन्तरात्मा की बात आती है तो अन्तरात्मा कृत्य से रिलेटेड है, जो कि हमको बताती है क्या सही है और क्या गलत है। तो अब सवाल खड़ा होता है सबसे बड़ा, एक सेकेंड, अब सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है कि कॉन्शियस, CONSCIENCE जो है हमारी अन्तरात्मा जो है, ये पैदा कैसे हुई, इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ? क्योंकि मैं, मेरी जो अन्तरात्मा है वो अलग हो सकती है और आपकी अन्तरात्मा अलग हो सकती है। क्यों अलग हो सकती है ये जानना भी जरूरी है। तो इसके पैदा होने के दो कंपोनेंट होते हैं, दो कंपोनेंट होंगे। ये सिर्फ आपको कंसेप्ट क्लियरिंग के लिए जरूरी है, एग्जाम से इसका कोई लेना देना नहीं, लेकिन इसका समझना बहुत जरूरी है। आगे जाके जब आप सर्विस में भी जाएंगे तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंस रखेंगी, क्योंकि आप बहुत फंडामेंटल्स को क्लियर कर चुके होंगे। तो दो कृत्य होते हैं, एक होता है सोशल कंपोनेंट मतलब सामाजिक, और एक होता है इंडिविजुअल यानी व्यक्तिगत। मतलब हम यहाँ पे इसके पैदा होने के सवाल पे पैदा कर रहे हैं कि कैसे CONSCIENCE पैदा होती है, अन्तरात्मा पैदा कैसे होती है, है ना। तो सोशल में हमारा हो जाता है कि आप किस धर्म में पैदा हो रहे हो, किस कास्ट में पैदा हो रहे हो, किस जगह पे पैदा हो रहे हो, मतलब नॉर्थ इंडिया में हो, साउथ इंडिया में हो, है ना, ये सोशल एलिमेंट में हो जाते हैं। इंडिविजुअल एलिमेंट होते हैं हमारे खुद के एक्सपीरियंस के बेसिस में। मान के चलिए दो लड़के हैं, दोनों, है ना, एक बाप के दो लड़के हैं, और मान के चलिए ट्विंस ही हैं, ताकि आप सोशल एक्सपीरियंस को भी खत्म कर दीजिए। एक का नाम है ए और एक का नाम है बी, और बी चले गया शहर में पढ़ने के लिए और ए चले गया, अ, ए चले गया शहर में पढ़ने और बी चले गया अपने पिता पिता मतलब टाउन में ही रह रहे हैं, वो कस्बे में ही रह रहे हैं। तो दोनों के एक्सपीरियंस अलग-अलग होंगे अब जिंदगी जीने के, दोनों की CONSCIENCE अलग-अलग हो जाएंगी।
शहर में जाने वाले लड़के को समझ में आ गया कि वो रूढ़िवादिता को अलग चले गया, लड़कियों से बात करने को कंफर्टेबल होगा। जो टाउन में ही रहा वो लड़कियों से उतना कंफर्टेबल नहीं हुआ, वो कई लड़कियों की अवधारणाओं को अलग लेके चले गया। तो जब कभी भी उसके सामने सिचुएशन आएगी द्वंद्व की, तो ए वाला लड़कियों के मैटर में बहुत अच्छे डिसीजन लेगा क्योंकि उसका एक्सपीरियंस अलग है, और बी की CONSCIENCE थोड़ी अलग तरीके से बताएगी क्योंकि उसको सोशल फैक्टर्स ने ज़्यादा अलग तरीके से इवॉल्व करवाया है। तो समझ के CONSCIENCE के पैदा होने के दो फैक्टर्स बहुत जरूरी हैं, एक सोशल और एक इंडिविजुअल। तो एक सवाल खड़ा होता है कि फिर अमीरों की CONSCIENCE इतनी खराब क्यों हो जाती है? रेमडेसिविर का जो कालाबाजारी हुई थी कोविड की सिचुएशन में, तो इस टाइम पे हो जाता है जब आदमी की antaratma पे हावी हो जाता है उसका व्यक्तिगत स्वार्थ। ये तो सही और गलत की बात बताती है, ये तो बता देता है आप कौन हैं, है ना। तो जब ये व्यक्तिगत का मैं मतलब आई, जिसको आध्यात्मिक ईगो कहा गया है, जब ये दिन पर दिन बड़ा होते जाता है, बड़ा होते जाता है, सिर्फ बड़ा होते जाता है, बड़ा होते जाता है, बड़ा होते जा रहा है, बड़ा होते जा रहा है, तो ये उसकी antaratma के ऊपर, ये मान के चलिए उसकी antaratma कहीं कोने में थी, इसको भी उसने लपेट लिया और इससे भी ऊपर हो गया उसका अहम। मतलब जब वो उसकी antaratma मर, मर जाती है, सिर्फ व्यक्तिगत लाभ और हानि से वो चीजों को देखने लगता है, इसलिए वो इंसान मानव से दैत्य का रूप ले लेता है। जिन किसी ने भी इस सिचुएशन में कालाबाजारी करी थी, तो इनका स्वार्थ, व्यक्तिगत निहित स्वार्थ इतना बड़ा हो गया, सेल्फ मतलब जो ईगो कहते हैं। आध्यात्म कहता है, हर आध्यात्म प्रेम की बात सिखाता है। तो इस, इसको इस तरीके से समझिए कि आप प्रेम ही हो। आध्यात्म का काम क्या होता है कि आप बता देता है कि आप प्रेम ही हो, लेकिन आप इस एक घर के अंदर पैदा हुए, मतलब एक आ, मिट्टी जैसी आपके ऊपर लिप्त हो चुकी, या फिर मान के चलिए एक ऐसा स्ट्रक्चर ये आप हो जो आपके अंदर एक ऐसी चीज़ है वो प्रेम ही है, लेकिन आपके ईगो ने इस तरीके से आपके ऊपर बाउंड्री बना लिया है। तो आध्यात्म काम, काम है ये छैनी हथौड़े से इसको तोड़ते जाना, तोड़ते जाना, तोड़ते जाना और आपके अंदर के प्रेम को बाहर ला जाना। इसलिए अच्छी बातें राम, रामायण, भगवत गीता, कुरान, बाइबल, कबीर साहब, तुलसीदास, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, अब्दुल कलाम, ये ऐसे लोग हैं जो इनकी कही हुई बातों को पढ़कर आदमी के अंदर का जो अहम है उसको तोड़कर प्रेम की ओर वो अग्रसर हो जाता है। ऐसा लग रहा होगा बहुत फिलोसफिकल बात है, लेकिन इनका बहुत क्लोज रिलेशन है ethics के साथ। इनको बिना बताए कोई औचित्य ही नहीं है इस चीज को पढ़ने का। तो समझ गए आध्यात्म का क्या काम होता है। antaratma और चेतना को समझना भी बहुत जरूरी था, किस तरीके से वो दोनों अलग हैं इस चीज को भी हमने जान लिए। अब हम एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो चुके हैं। कैसे आदमी गलत हो जाता है, कैसे उसका अहम बड़ा होते जाता है, क्योंकि आदमी को सेल्फ एग्जामिन, खुद को जानना बहुत जरूरी है। कैसे जानोगे आप अपने आप को? सवाल खड़े करोगे, कोई भी एक्शन करे मैंने ऐसा क्यों करा, डायमेंशंस खोल के रखो, अगर मैं ऐसा करता तो मैं किस तरीके से सोचता। धीरे धीरे जब आप अन्तरात्मा को जानने लगोगे, अपने आप को जानने लगोगे तो आपको मजा आने लगेगा, क्योंकि जिसने खुद को जान लिया उसने जग को जीत लिया। लड़ाई चलती रहती है अपने बीच में, लेकिन धीरे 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 आप अपने आप को जानते हो, अपने आप से दोस्ती होने लगती है, फिर एक अच्छा संबंध बनाने लगते हो। अब देखते हैं एग्जाम से एसोसिएटेड इस चीज को आगे बढ़ते हैं। CONSCIENCE का सबसे गजब एग्जाम्पल है Kannan Gopinathan. All you need is conscience, an IAS officer who quit over the state operation in Kashmir. Article 370, इसमें क्या कहा था? सेंटर में कौन थी हमारी? BJP party. BJP ने क्या किया, ना कश्मीर की जनता को पूछा और ना ही वहां के नेताओं को स्टेट पे लिया और कश्मीर को इंडिया से मिला दिया। दो गुट के लोग आ गए इसमें, मेजॉरिटी लगभग 90% ही कह लीजिए, मैं आंकड़े एग्जैक्ट नहीं है, भारत की जनता को सही लगा कि सही है यार, हमारे इंटरनेशनल रिलेशनशिप के लिए बार-बार ये कॉन्फ्लिक्ट पैदा होते जाते थे कि ये सही वो गलत, इसमें फंसना उसमें फंसना, सही डिसीजन तक हम पहुंच नहीं पा रहे थे। तो कश्मीर को भारत से जोड़ना बहुत ज़रूरी था, वरना हमारा देश की शांति के लिए बहुत ज़रूरी था। वहीं लेकिन दूसरी तरफ के लोग थे, एक्शन हुई 370, दो थॉट पैदा हुए, दो विचार पैदा हुए, ए और बी। बी को ऐसा लगा कि हमारे इंटरनेशनल रिलेशन, फिर हिंदू डोमिनेंसी, फिर ऐसा है कि बार-बार वहाँ पे हमले हो रहे हैं, पाकिस्तान को एंट्री मिलती है, इसलिए ठीक है भले ही हमने स्टेट को कंसिडर नहीं लिया, लेकिन ये डिसीजन तो सही था। बी ने भी यही कहा कि सही डिसीजन है, लेकिन हमको डेमोक्रेटिक वे में लेना था। लेकिन ए कहते थे अगर ऐसा लेंगे तो हम डिसीजन तो हो ही नहीं सकते। उन्हीं में से एक लीडर थे कनन गोपीनाथन सर। सर का कहना था कि आपको एक अन्तरात्मा चाहिए सही डिसीजन लेने के लिए, इसलिए उन्होंने बोले कि मेरी यह अन्तरात्मा ही है जिसने मुझे फोर्स करा कि मुझे क्विट करना चाहिए और एक प्रकार से सक्रिय पॉलिटिक्स में आना चाहिए, ए पॉलिटिकल होके, बिना किसी पॉलिटिकल एसोसिएशन से जुड़े होकर, ए पॉलिटिकल होके जनता के बीच ये बात रखनी चाहिए कि क्यों ये गलत है। इसलिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल कनन गोपीनाथन सर है, इनकी CONSCIENCE ने इनको बोला था कि ये, ये, ये बात ये भी कहते हैं कि आप जब सिस्टम में घुस जाते हो तो सबसे पेनफुल सिचुएशन और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये जानना होता है कि आप एप्रिसिएशन से बचें। क्यों बचें, इनने कहा है कि जैसे आप कोई ये काम कर रहे हैं, आपके सीनियर ने बोला कि हमको ये काम करना है और आपने जब वो काम कर लिए उसके बाद आपका सीनियर आपकी पीठ थपथपाता है, तो जो आपको सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है सीनियर का वो एक नेक्स्ट लेवल का मिलता है। आप एक लूप में फंस जाते हो, भले ही जबकि वो काम जो सीनियर ने आपको बताया वो गलत है, तो वो बताया हुआ बात गलत है, लेकिन आपने किस लिए करे, रिवॉर्ड के लिए, क्योंकि आपको सेटिस्फैक्शन मिला, आपको एप्रिसिएशन मिला, चार लोगों में ऑफिस के बीच में आपके सीनियर ने आपको बुला कर बोला देखिए इन्होंने कितना अच्छा काम करा। अगली बार फिर आपको उसने काम बताया, आप अलग मोटिवेटेड हो गए कि मेरे को सर के लिए काम करना है, बट आपको पता है कि वो सीनियर का काम आप गलत कर रहे हैं। तो इस चीज को डिस्टिंग्विश करने के लिए CONSCIENCE बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। हमने ये भी देख लिया CONSCIENCE कैसे इवॉल्व होती है। सामाजिक सोशल फैक्टर, सोशल कंपोनेंट भी है और इंडिविजुअल कंपोनेंट भी है, इंडिविजुअल एक्सपीरियंस भी है, और किस तरीके से अहम हावी हो जाता है चेतना के ऊपर जब आदमी मनुष्य से दैत्य बन जाता है, और कि किस तरीके से आध्यात्म, अच्छे लोगों की बातें, ज्ञान, कल्चर, ये कितना इंपॉर्टेंस रखता है कि प्रेम को जानने के लिए जो कि आप प्रेम हो। तो कनन गोपीनाथन सर का एग्जाम्पल इसलिए बहुत जरूरी था CONSCIENCE को जानने के लिए। अब यहाँ तक जितनी भी पिक्चर हमने देखे थे ये सिर्फ और सिर्फ हमारे कंसेप्ट्स को बिल्ड करने का मकसद था, इसका कोई कहीं से कुछ भी लेना देना नहीं है। एग्जाम में तो बहुत बेसिक लेवल की चीज आएगी, लेकिन एक बार कंसेप्ट क्लियर हुआ है तो अब मजा आएगा चीजों को आगे बढ़ने में। अब सीधी बात, 3 नंबर का क्वेश्चन बन गया अगर आपके सामने है कि अन्तरात्मा को बताइए, डिफाइन CONSCIENCE, तो आप क्या बताओगे? CONSCIENCE is intuition और a judgement that assist in distinguishing right from the wrong. विवेक अंतर्ज्ञान या निर्णय है जो सही को गलत अलग करने के लिए सहायक करता है। सीधी बात है।
सही और गलत को अलग करने के लिए कोई चीज है तो अन्तरात्मा है। तो ये क्या है? अंतर्ज्ञान है, इंट्यूशन है। कीवर्ड आ गया अपना इंट्यूशन और जजमेंट। इसको और क्या कहा गया? It is also called inner voice, antaratma. यहाँ पे इनर मिसिंग है, इसे क्या कहा गया है? यहाँ पे इनर जोड़ लीजिएगा, इनर वॉइस, इनर लाइट। इसे भीतर की आवाज या भीतर की रोशनी भी कहा जाता है, क्योंकि आप कोई कृत्य कर रहे हो, आपको सडनली सोशल कंपोनेंट, आपके एक्सपीरियंस, आपने जो ज्ञान अर्जित किया, बहुत सारी चीजें आपने अच्छी सीखी हैं अपने जीवन में, आपके पिता के द्वारा, माता के द्वारा, कल्चर के द्वारा, धर्म के द्वारा, फिर आपके खुद के एक्सपीरियंस रहे हैं, बड़े लोगों की बातें सीखी हैं, आपको पता चल गया कि यार ये जो एक्शन हो रही है, मेरी अन्तरात्मा मेरे को ट्रिगर कर रही है उन सब चीजों के बीच में, बता रही कि ये गलत है भैया, यहाँ पे संभल जाओ। तो यहाँ पे एक बात बहुत अच्छी लिखी है, when our vision is narrowed by compulsion of pleasure, it's our conscience that guide us to remain on an ethical course of action. जब हमारी दृष्टि सुख की मजबूरी से संकुच हो जाती है, संकुचित हो जाती है, तो यह हमारी अन्तरात्मा है जो हमें कार्रवाई के नैतिक पाठ्यक्रम पर बने रहने के लिए मार्गदर्शन करती है या करता है। वही मैंने बोला ना, रेमडेसिविर का काला धंधा करने वाला डॉक्टर और उसका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर और प्रशासन के कुछ अधिकारी भी होंगे, तो इनका, इनका अहम सुख के व्यक्तिगत सुख में बहुत बड़ा हो गया, जिसने इनकी CONSCIENCE को छोटा कर दिया, इसलिए ये बुरे हो गए। लेकिन अगर उसी टाइम पे अगर इनकी अन्तरात्मा बढ़ जाती तो इनके व्यक्तिगत परिदृश्य को, व्यक्तिगत लाभ और हानि को छोटा कर देती, CONSCIENCE बड़ी हो जाती और सामाजिक के लिए, समाज के लिए बहुत अच्छी चीज हो जाती। इसलिए CONSCIENCE एक सोशल हार्मनी के लिए बहुत जरूरी है, पीस बनाने के लिए बहुत जरूरी है। आप कहीं भी ले लो, हमास का केस ले लो, फिलिस्तीन का केस ले लो, इजराइल का केस ले लो, हिंदू मुसलमान का केस ले लो, पाकिस्तान का केस ले लो, भारत का केस ले लो, अन्तरात्मा का होना बहुत जरूरी है। खून तो सबका ही लाल है ना सर, काट लो आप, सभी रेड लेंगे। इसलिए प्रेम से बड़ा कोई ज्ञान नहीं। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Ethical person decide to steal out of compulsion to feed his hungry children, but his inner voice stops him to uphold his ethical value. एक नैतिक व्यक्ति ने अपने भूखे बच्चे को खिलाने के लिए मजबूरी से चोरी करने का फैसला करता है, लेकिन उसकी आंतरिक आवाज उसे नैतिक मूल्यों में बने रखने के लिए उसे रोक देती। यह देखो कितनी खूबसूरत चीज है अन्तरात्मा सर। एक एक्शन करने गया, लेकिन उसने सही और गलत में भेद कर दी और सही रास्ते में चलवा दी।
भूख तो लगी थी, चोरी तो कर सकता था, लेकिन एक अन्तरात्मा ही आपको जो रोक देती है। अन्तरात्मा का पैदा होने से लेकर अन्तरात्मा का काम तक हमने देख ली, तो डेफिनेशन हो गई। इस अब ये टू मार्कर में आ जाए, सिक्स मार्कर में आ जाए, फिफ्टीन मार्कर्स में आ जाए, किसी में मार्क्स में आ जाए, आपके पास कंटेंट हो गया, कंसेप्ट हो गया, आप फंसोगे नहीं। नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। अब एक डायग्राम हो गया। अब इसमें एक डायग्राम है, जैसे आपकी वॉइस ऑफ कॉन्शियस, ठीक है, वॉइस ऑफ कॉन्शियस पीछे से आई, उसने आपके बीच में डिसीजन लेने की क्षमता पैदा करी, निर्देशक निर्णय लेने के लिए। फिर उसके बाद आप उस सिचुएशन में पहुँच गए कि हम माने या ना माने। अगर मान लेंगे अन्तरात्मा की बात तो हमको आंतरिक शांति मिलेगी और इथिकल डिसीजन होगा, वही बच्चे की भूख वाला लिए। और नहीं माने तो आपको यार मेरे को ये कर लेना था, ये नहीं करना था, आप आंतरिक गिल्ट में चले जाते हो, नोअर डूअर स्प्लिट हो जाता है। इसको ज्ञात कर्ता विभाजन कहा जाता है कि आप कर लिए उसके बाद भी आप द्वंद्व की स्थिति में हो और आप परेशान हो अपने आप में उस कर, एक्शन को करने के बीच में। तो ये डायग्राम आप डा-, डाल सकते हो जब आप, आपके पास सिक्स या फाइव मार्कर में कोई क्वेश्चन अगर आ गया तो एक डायग्राम बना लिए कि अन्तरात्मा की आवाज़, फिर ये हमको किस चीज़ में गाइड करती है डिसीजन लेने में। फिर डिसीजन लेते वक्त हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, हाँ या नहीं। अगर हाँ ले लिए तो हमको सुख मिलेगा, ना ले लिए तो ये। तो एक इस, इस डायग्राम को आप डाल सकते हो, डायग्राम भी आ गया अपने पास। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि how conscience act as a source of ethical decision making. विवेक कैसे, मतलब इसको अन्तरात्मा भी कह लीजिए, नैतिक निर्णय लेने के स्रोत के रूप में कार्य करता है। ये क्वेश्चन है अपने आप में, ये बन सकता है। Conscience helps them taking emotionally intelligent decision by not letting them sway, sway with emotionally dominating cases. That means taking judgments in the line of rule of law in case of involving rich poor tussle. भावुक ना हो जाएं आप, भावनात्मक ग्रसित ना हो जाएं, उस समय CONSCIENCE आपको मदद करती है। विवेक उन्हें भावनात्मक रूप से हावी होने वाले मामलों में प्रभावित ना होकर होने देकर भावनात्मक रूप से बुद्धिमान निर्णय लेने के लिए मदद करता है। उदाहरण, अमीर गरीब के झगड़े में जुड़े मामलों में कानून के शासन के अनुरूप निर्णय लेना। ऐसा नहीं है गरीब ने अगर गलत कृत्य कर दिया तो आप भावुक हो गए, अरे ठीक है यार उसके घर में माँ नहीं थे, बाप नहीं थे, इसलिए बेचारे ने चोरी कर लिया, भूख से तड़प रहा था। नहीं, आप इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं हो सकते सर उस टाइम पे। CONSCIENCE आपको कहती है अगर मैंने उसकी मदद कर दिया तो वो एक एग्जाम्पल बन जाएगा सारी ग-, गरीबों के लिए, अरे चलो हमको तो ये करने मिल जाता है, हमारे साथ तो कंपेंसनेट है, सहानुभूति रखते हैं ये लोग, चलो फिर से चोरी करो।
लेकिन आप इमोशनली इंटेलिजेंट मतलब भावनात्मक रूप से बुद्धिमानी से आप निर्णय लेंगे कि नहीं, आप उसको पनिश भी करेंगे और मेक श्योर करेंगे कि आगे जाके वो स्कूल में इनरोल हो सके और अच्छी शिक्षा पा सके, उनको गवर्नमेंट की स्कीमों का फ़ायदा मिल सके, अच्छा आदमी बने आगे जाके और अपने जीवन का सही तरीके से निर्वाह करे, अच्छी जॉब लेके। आप हर चीज़ को बैलेंस करने के लिए इस तरीके से मदद करती है। ये कंटेंट ज़्यादा है लेकिन इसमें आप कट कर सकते हैं। आपको मैं डायमेंशंस देते जा रहा हूँ लेकिन समझना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं डिलीवर कर रहा हूँ चीज़ों को। लिखने टाइम, लिखते टाइम आप इस चीज़ को छोटी कर सकते हैं अगर कम शब्दों में लिखना रहेगा तो। Enable a civil servant to better organize and give precedence to a case slash subjects project seeking more attention for greater goods to people. That means allowing hospital renovation projects proceeding a stadium renovation. मतलब आप सही निर्णय लेने के लिए CONSCIENCE आपको हेल्प करती है। किस तरीके से करती है कि मान के चलिए आपको हॉस्पिटल बनाना है या स्टेड-, स्टेडियम का रिनोवेशन करना है, अगर आपके पास प्रोजेक्ट आया है जिसमें हजार, हजार करोड़ का प्रोजेक्ट है, तो आपकी antaratma डिफाइन करेगी किस चीज़ की ज़रूरत है इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी। कोविड की सिचुएशन है, हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर चरमराया हुआ है, उस टाइम पे आपकी antaratma ने बोली नहीं भैया अभी हॉस्पिटल बनना जरूरी है, स्टेडियम में जरूरी है, लेकिन हम उसको अभी होल्ड में रख सकते हैं। अभी क्या जरूरी है हमारे लिए? अस्पताल। लोगों की भलाई के लिए अधिक ध्यान देने की मांग करने वाले मामले अथवा परियोजनाओं को बेहतर ढंग से व्यवस्थित करने और प्राथमिकता देने के लिए सिविल सेवक को समक्ष बनाना, ये है समक्ष बनाना, एलिजिबल कर दिया ना आपको सही डिसीजन लेने के लिए। उदाहरण, स्टेडियम का नवीकरण परियोजना से पहले अस्पताल नवीकरण परियोजनाओं की अनुमति देना, ये हो गया। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई हैं, बहुत ध्यान से देखेंगे हम इनको। Being a civil servant, you may have a situation when a poor person approaches for a benefit, but he does not have proper, proper document. So you can deny him, but out of compassion, your conscience prompt you to do some arrangement for him. मान के चलिए आप ऑफिस में हो, कल को डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बन गए, डेप्यूटी कलेक्टर बन गए, एसडीएम बन गए, आपके सामने एक गरीब आदमी आता है अपनी कंप्लेन लेके, लेकिन उसके पास डॉक्यूमेंट है ही नहीं, लेकिन आपकी करुणा, उसकी हालत देख के आपको ऐसा लगता है कि यार उसकी पूरी मदद कर दूं डॉक्यूमेंट्स की। डॉक्यूमेंट्स अरेंज करना उसका काम है, उसकी ड्यूटी है, लेकिन कंपैशन, और आपकी CONSCIENCE ने आपको उसको रोक दिया और उसके लिए डॉक्यूमेंट्स की व्यवस्था करी। सपोज, मतलब सीधी बात है कि आपको सही रास्ते में चलाने का काम कर रही है अन्तरात्मा, सिर्फ इतना याद रखिए, सही और गलत के बीच में फैसला करने के लिए CONSCIENCE है। Suppose the situation where your superior, superiors also indulge in corrupt practice, so it's your conscience that can raise your voice against even having so much pressure from home. मान के चलिए आपका सीनियर ही करप्शन में लिप्त है और आपको पता है कि अगर मैंने मुंह खोला तो मेरा ही पर्सनल स्टेक आ सकता है, द्वंद्व में हो, लेकिन आपकी CONSCIENCE इतने प्रेशर होने के बाद, इतना दबाव होने के बाद भी आपको सही डायरेक्शन में ले जाती है। ये देखो आपके एथिकल डिसीजन लेने में कैसी तरीके से मदद कर रहा है CONSCIENCE, हमारा पूरा ट्रैक ही उस चीज़ में चल रहा है। और आगे चलते हैं, हमारे बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल अशोक खेमका सर, संजीव चतुर्वेदी, इन्हीं की अन्तरात्मा थी जिन्होंने इनको फोर्स करी to expose corruption in politics and administration. Sir काम तो सभी कर रहे हैं, नेक्स्ट लेवल अपने कंफर्ट जोन से ऊपर उठकर, अपने लाभ और हानि से ऊपर उठकर देश की सेवा करने के लिए बहुत जज्बा चाहिए, इसलिए बहुत कम ही एग्जाम्पल होते हैं। ये हैं अशोक खेमका सर हैं हमारे, ये 53 ट्रांसफर्स हो चुके हैं इनके टोटल अभी तक 28 सालों में। और ये हमारी मैडम है दुर्गा शक्ति नागपाल, आईएएस हैं, UP IAS officer, was motivated her conscience to take action against her political support stand sand mafia. Durga Shakti Nagpal UP की आईएएस ऑफिसर की को उनकी अन्तरात्मा ने राजनीतिक रूप से समर्थित बालू यानी सैंड माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई के लिए प्रेरित किया था। इसलिए आज हम इनको सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि ये बहुत करेज का काम है, बहुत जज्बे का काम है, हर कोई नहीं कर सकता इस चीज़ को। तो यहाँ पे हमारा टॉपिक खत्म होता है कि किस तरीके से हमको नैतिक निर्णय लेने में मदद करती है। ये हमारे एग्जाम्पल हो गए। इमोशनल इंटेलिजेंट करती है, सही और, अ, बेटर डिसीजन लेने में मदद करती है। फिर उसके बाद पुअर और गरीब में फिर हमारे CONSCIENCE कंपेशन में इस तरीके से मदद करती है, करप्ट प्रैक्टिसेस को ख़त्म करती है, नेपोटिज्म को ख़त्म करती है, सेल्फ इंटेलिजेंस को ख़त्म करता है। और हम एक एक एग्जाम्पल डाल देंगे तो हमारी चीज़ें हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन बोल जाएगा कि conscience as a source of ethical guidance. अब इनको हमने आयामों में बांट दी क्योंकि हम आंसर्स को बेहतर करना चाहते हैं। नैतिक मार्गदर्शन के रूप में इसके कार्य क्या हैं, एक इंडिविजुअल लेवल में है, पॉलिटिकल लेवल में है, ब्यूरोक्रेटिक लेवल में है, सिटीजन लेवल पे। यहाँ पे सिर्फ हम एग्जाम पर ओरिएंटेड चीज चल रहे हैं, कंसेप्ट हमारे क्लियर हो चुके हैं, लेकिन हमको आंसर्स बनाने हैं, हमको डायमेंशंस खोल के रखने हैं, किस तरीके से कहाँ कहाँ ये काम आती है, ये चीज़ देखना बहुत जरूरी है।
तो इंडिविजुअल लेवल में सीधी बात है, आपको क्लियरिटी देगी, स्पष्टता देगी क्या गलत है क्या गलत है, और सेल्फ सेंटर्ड थिंकिंग से ऊपर उठेगी। It act as a strong tool to evade, यहाँ पे टू लिखा है, टूल है वो, एल लगा दीजिएगा, to evade away the individual level self centred thinking. यह व्यक्तिगत आत्मकेंद्रित सोच को दूर करने के लिए एक मजबूत के रूप में भी कार्य, मजबूती के रूप में काम करती है। तो ये हमको क्या देगी, स्पष्टता देगी इस चीज से, सही और गलत के बीच में। पॉलिटिकल लेवल में क्या, conscience can help in reducing corruption, nepotism and profit seeking behaviour. विवेक भ्र-, विवेक भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद और लाभ हानि चाहने वाले व्यवहार को कम करने में मदद करता है। At each and every decision they should keep in mind they were elected to serve citizens, not to serve their own needs and greed. किस तरीके से पॉलिटिकल लेवल में हर राजनेता को ये बताएगा कि हमको इन्होंने इसलिए चुना है कि हम देश की सेवा कर सके और उनको सर्व कर सके, ना कि हम व्यक्तिगत लाभ और हानि में लिप्त हो सके। प्रत्येक निर्णय पर उन्हें यह ध्यान करना चाहिए कि वे नागरिकों के लिए, नागरिकों की सेवा के लिए चुने गए हैं, ना कि अपनी जरूरतों और लालच को पूरा करने के लिए। तो समझ में आ गया, ये पॉलिटिकल लेवल हो गया, इंडिविजुअल लेवल भी हो गया क्लियर, पॉलिटिकल लेवल। अब देखते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक लेवल, नौकरशाही स्तर पे क्या होता है। Conscience is important whether to just follow the orders of superior versus follow the right path of judgment. सीधी बात है, आपके बीच में टस-, टसल है कि आपका सुपीरियर की सिर्फ बात बात न करें कि हम सिर्फ वाह वाह ही लूटें उनकी या सही कृत्य करें। यहाँ पे CONSCIENCE का काम है। The inert voice of serving the nation, maintaining the highest standard of integrity. अखंड, अखंडता के उच्चतम मानक को बनाए रखते हुए राष्ट्र की सेवा करने के लिए अंतर्निहित आवाज, अंतर्निहित आवाज। तो वही बात है कि आपको नेशन को मेंटेन करना है, आपको देश की सेवा, राष्ट्र की सेवा सबसे सर्वोपरि है। Probity is important as they link between citizen and politics, politician. ईमानदारी हमको सिटीजन और पॉलिटिशियन के बीच में लिंक और एक कड़ी के बीच में काम करती है ईमानदारी। किसमें? राजनेता, क्योंकि इन्होंने पॉलिसी बनाई, उस पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करने के लिए मीडियम की किसकी जरूरत है, ऑफिसर्स, और ये सिटीजन है, तो इनका ईमानदार होना बहुत जरूरी है इनके बीच की लिंकिंग को बनाए रखने के लिए। तो ब्यूरोक्रेटिक लेवल पे भी समझ में आ गया। नागरिक लेवल पे क्या, collective conscience of citizen is very important because it defines existing society condition. सीधी बात है, मास्क पहनना हमारी अन्तरात्मा, हमारे कर्तव्य है, लेकिन हमारी कलेक्टिव CONSCIENCE बहुत जरूरी है। आसपास में स्वच्छता बनाए रखना, चुनाव में सक्रिय रूप से भाग लेना, मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, अनावश्यक बाहर ना जाना, ये क्या CONSCIENCE है, आपकी अन्तरात्मा है। इसमें आप अपना नहीं देख रहे, हमारे परिवार में तो किसी को नहीं हुआ यार, भाड़ में जाए कोरोना हो भी जाएगा तो होगा, हमको तो नहीं हो रहा। यहाँ पे आपने सिर्फ इंडिविजुअल के बारे में सोचा, व्यक्तिगत लाभ के बारे में सोचा, कलेक्टिव CONSCIENCE के बारे में नहीं सोचा। Thus, adhering to it will curb mob injustice such as rights lynching of criminal. इस प्रकार इसका, इस प्रकार इसका पालन करने से हम दंगों को, अपराधियों को, लिंचिंग, भीड़ में अन्याय में अंकुश लगा सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारा CONSCIENCE खत्म होता है। तो अब हम एक बार देखते हैं कि हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किस तरीके से आए थे। तो सीधी बात है, पहला जो क्वेश्चन आया है उसके अलावा नीचे के दो क्वेश्चन वो तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हमने कवर कर लिए। तो व्हाट इज ethical guidance, नैतिक मार्गदर्शन किसे कहते हैं? तो सीधी बात है, सही और गलत करने के लिए जो कृत्य होंगे वो ethical guidance हो जाएंगे, जो कि हमारी को क्या है, CONSCIENCE है। कुल मिला के CONSCIENCE की बात करी थी इन्होंने, सही राइट वर्सेस रॉन्ग के बीच में टसल को खत्म कर दिया। एग्जाम्पल डाल दीजिएगा इसमें, प्रोबिटी है ना, और या फिर हमारे कनन गोपीनाथन वाला एग्जाम्पल भी डाल सकते थे कि इनकी CONSCIENCE ने इनको किस तरीके से एथिकली गाइड करा। तो ये क्वेश्चन आपको अलग अलग हो सकता है अलग अलग इंसान के लिए, इसका कोई स्टैंडर्ड आंसर नहीं। बात किस किस चीज़ की कही गई है इसमें, CONSCIENCE की बात करी गई है, क्या काम करता है वो सही और गलत को कर सकता है। और एग्जाम्पल डाल दीजिए कि ईमानदारी हो सकती है, इंटीग्रिटी हो सकती है मेंटेन करना, या फिर आप किसी आईएएस ऑफिसर का बता दीजिए किस तरीके से उनको CONSCIENCE ने गाइड गाइड करी थी डिसीजन लेने के लिए। तो हमारे पास मसाला है, आपको किस तरीके की सब्जी बनाना है ये आपकी कला के ऊपर निर्भर करता है। तो इसी के साथ हमारा CONSCIENCE कंप्लीट हो गया। इससे एसोसिएटेड चीज़ें, इसका पैदा होना, इसका उद्गम, ये सब सारी चीज़ें हो गई। मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में कोड ऑफ कंडक्ट को। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट आते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, कोई भी गाइडेंस देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, हमको फीडबैक दे सकते हैं। और उसके अलावा जो भी जिस भी लेवल के आपको सपोर्ट देना है आप डोनेट कर सकते हैं। और पसंद आते हैं तो लेक्चर्स को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। आप लोगों का बहुत बहुत।